तो मित्रो अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और वेल आइकाउन जरूर दबाईए ताकि जब मैं कोई धार्मिक वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन शब से पहले आपके पास पहुंचे गैत्री का एक बार का जब पूरे दीन के पाप को नस्ट कर देता है अगर दस बार जब करते हैं तो दीन और रात के शंपुर्ण पाप नस्ट हो जाते हैं सौवार यानि की एक माला जब करने से महीनों का उपारजित पाप नस्ट हो जाता है गैत्री मंत्र के एक हजार के जब से बरसों के पाप भस्म हो जाते हैं गैत्री के एक लाख जब में एक जन्म के पाप नस्ट हो जाते हैं मा गैत्री के दस लाख जब में तीन जन्मों के भी पापों को नस्ट करने की अमोक शक्ती है एक करोर जब करने से सम्पुर्ण जनमों के पाप नस्थ हो जाते हैं पर निश्पाप होने के बाद भी पुनह नौ करोर गायत्री जब यानि की दस करोर गायत्री जब ब्रामनों को मुक्त कर देता है इसी कारण नाम मात के ब्रामन मुक्त नहीं होते और पाप आचान में लिप्त होकर वे प्रतिग्रावी लेते हैं तो और भी भैंकर पतित हो जाते हैं अताधर्मडत रहे और स्वपाकी बने शात में गायत्री के दस करोर जब करें वह भी ब्रह्मचर्ज पुर्व के अभोग के साथ जपने की आग्या नहीं है तो परासर जी कहते हैं किसी कार नहें दी जो सास्त्रों में मुक्ति या परंपद इतना आसान नहीं बताया और कम से कम जोद्विज हैं उनको तो भैंकर तप की आग्या है शिवा या स्री राधाजी की विशेश क्रिपा से यह 10 करोर गैत्री जब मात्र दू घरी यानी की 48 मिनट में शंभव है तो बोलगी जय माता गैत्री जय माता गैत्री